नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार विधानसभा चुनाव का शंखनाद जारी है, दूसरे चरण का मतदान भी होना है जो कि तीन नवंबर यानी कि कल है। और इस कड़ी में लगातार हर एक राजनीतिक दल के नेता बिहार में घूम घूम कर चुनावी प्रचार प्रसार कर रहे हैं और जनसभाओं को भी संबोधित करने में लगे हैं। और अब इस कड़ी में मैं आपको बता दूं, बिहार में RJD के नेता tejashwi yadav लगातार नीतीश सरकार पर हमला बोल रहे हैं और आज RJD के नेता tejashwi yadav ने नीतीश सरकार पर फिर से हमला बोला है। आपको बता दें, आपको अभी हम एक वीडियो दिखा रहे हैं, इस वीडियो में देखिए किस तरह tejashwi yadav ने nitish kumar की विदाई की बात की कर दी है और साथ ही साथ उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि 10 नवंबर को, आने वाले 10 नवंबर को जब बिहार में विधानसभा चुनाव के नतीजे आएंगे, उस दिन nitish kumar की विदाई तय है। यह हम नहीं कह रहे हैं, ये खुद tejashwi yadav कह रहे हैं। आप इस वीडियो में देखिए किस तरह tejashwi yadav नीतीश सरकार पर हमला बोल रहे हैं। अब देखिए इस वीडियो को।
ये बहस का मुद्दा जब तक परिणाम नहीं आएगा तब तक वो विश्वास नहीं करेंगे। हमें तो पूरा विश्वास है कि नीतीश जी की विदाई तय है और महागठबंधन की सरकार बनने जा रही है और ये नीतीश जी को विश्वास हो जाएगा दस तारीख
लालू जी ने ट्रबल इंजन बोला है इस डबल इंजन को, और आप लोग का जो अलायंस है उसको बोला है दो।
तो वाकई है नहीं। बिहार को कितना सताया गया, बिहार के मजदूर माइग्रेंट को तो अपराधी तक बता दिया था इस सरकार ने। इससे ज़्यादा हम क्या कह सकते हैं।
तो सुना आपने किस तरह RJD के नेता tejashwi yadav लगातार नीतीश सरकार पर, nitish kumar पर लगातार निशाना साध रहे हैं और कह रहे हैं कि आने वाले दस नव-, आने वाले 10 नवंबर को नीतीश सरकार की, nitish kumar की विदाई तय है। तो अब ये 10 नवंबर को ही पता चलेगा कि विदाई किसकी होगी, क्योंकि ये बिहार विधानसभा चुनाव है और पहले चरण का मतदान भी हो चुका है, दो चरण के मतदान अभी होने बाकी है और आने वाला 10 नवंबर जिस दिन बिहार विधानसभा चुनाव के रिजल्ट्स घोषित किए जाएंगे, नतीजे घोषित किए जाएंगे, उस दिन पता चलेगा कि आखिर विदाई किसकी होगी। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए NATION NEWS को और विधानसभा चुनाव के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए NATION NEWS। धन्यवाद।